hello friends, कैसे हो? मेरा नाम है संजीव मजोत्रा और आज हम जो टॉपिक लेके आए हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और वो हमारा जो टॉपिक है वो क्या है, REDOX REACTION, या आप कह सकते हैं ELECTROCHEMISTRY जो 12th class की है उसमें से हम हमने पहले से अपनी सीरीज शुरू शुरू की हुई है हमारी REDOX REACTION या ELECTROCHEMISTRY से, ठीक है। उसके हमारे कितने सारे जो हमारे पिछले वीडियोस हैं उसमें हमने काफ़ी कुछ डिस्कस किया था, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज डिस्कस की है, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल डिस्कस किया है, ठीक है, ये सारी चीज़ें डिस्कस कर चुके हैं। अब हम आज का जो हमारा लेक्चर है वो किस पे बेस्ड है, NERNST EQUATION, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं NERNST EQUATION होती क्या है। अब NERNST EQUATION में हमने जैसे देखा कि जो पहले हम इलेक्ट्रोड पोटेंशियल निकालते हैं निकालते थे वो कैसे निकाल रहे थे कि हमारी स्टैंडर्ड वैल्यूज होती थी, है ना, स्टैंडर्ड वैल्यूज एसआरपी वैल्यूज थी, उसमें हम जो कंसंट्रेशन लेते थे वन मोलर कंसंट्रेशन लेते थे और टेम्परेचर 298 केल्विन था, वो स्टैंडर्ड था। जो हमारा कंसंट्रेशन थी वन मोलर कंसंट्रेशन वो स्टैंडर्ड थी, ठीक है, उस पर हम इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की वैल्यूज निकाल रहे थे। फिर नर्नस्ट ने क्या किया, नर्नस्ट ने एक रिलेशन दे दिया इलेक्ट्रोड पोटेंशियल और जो हमारी जो डिफरेंट कंसंट्रेशन है इलेक्ट्रोलाइट्स की उस, उसके बीच में एक रिलेशन दे दिया हमें, रिलेशनशिप दे दिया। तो उस रिलेशनशिप को हम बोलते हैं NERNST EQUATION, ठीक है। उसमें हम क्या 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 कह सकते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट जो कंसंट्रेशन पे हम हम कह सकते हैं कंसंट्रेशन जो होती है इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन की अलग अलग कंसंट्रेशन लेंगे, ठीक है, जो हमें गिवन होंगी, क्योंकि पहले में क्या था, कंसंट्रेशन फिक्स रखते थे, अब यहाँ पे क्या होगी, कंसंट्रेशन फिक्स नहीं है, कंसंट्रेशन वेरी करेगी ना। हर एक इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन जरूरी है कि वन मोलर कंसंट्रेशन होगी उसकी, उसकी कंसंट्रेशन क्या हो सकती है, अलग अलग भी हो सकती है, वेरी कर सकती है। तो नर्नस्ट ने इक्वेशन दे दिया, रिलेशन दे दिया हमें, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल और कंसंट्रेशन में एक रिलेशन हमें दे दिया, ठीक है। तो NERNST EQUATION क्या है, dependence of EMF on concentration and temperature. तो हमारे पास एक इक्वेशन जैसे हमारे पास क्या है, इस तरीके से कोई भी मेटल इलेक्ट्रॉन लूज किए, एन एन इलेक्ट्रॉन लूज किए, तो यहाँ पे क्या आ गया, एम गेन किए, मतलब यहाँ पे क्या आ गया हमारे पास, एन इलेक्ट्रॉन जैसे गेन हुए और एम सॉलिड बन गया, मतलब मेटल सॉलिड, मतलब कुछ भी ले सकते हैं, जैसे कोई भी एग्जांपल हम आगे ले, जब हम न्यूमेरिकल्स करेंगे तब हमें पता चलेगा प्रॉपर, ठीक है। अभी जस्ट हम NERNST EQUATION को फॉलो करेंगे, क्या कह रही है NERNST EQUATION। तो इसमें क्या है, अकॉर्डिंग टू NERNST EQUATION क्या है, E cell is equal to E naught cell minus 2.303 N F R T log, यहाँ पे कंसंट्रेशन किसकी लेनी है, प्रोडक्ट की। प्रोडक्ट मतलब जो सॉलिड फेज में है इसकी वैल्यू हमेशा वन लेनी है, वन। कंसंट्रेशन क्या लेंगे इसकी, इसकी वैल्यू क्या लेंगे वन मोलर। और नीचे क्या आ गई हमारी, जो हमारा इलेक्ट्रोलाइट आयन की फॉर्म है जो, ठीक है, अब ये क्या क्या चीजें हैं। ई सेल क्या है? हमारा electrode potential. E naught cell हमारा standard electrode potential, N number of electrons transfer, जितने हुए इलेक्ट्रॉन्स, जितने हमारे इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर हुए हैं, दो हुए हैं, एक हुए हैं, लूज के दो किए हैं, तीन किए हैं, जितने भी हैं। उसके बाद आर गैस कांस्टेंट, इसकी वैल्यू क्या होती है? 8.314 जूल पर केल्विन पर मोल। उसके बाद F Faraday 96500 coulombs. और क्या रह गया? एन हो गया, आर हो गया, टी 298 केल्विन। ठीक है, और यहाँ पे कंसंट्रेशन एम है, एम एस कंसंट्रेशन किसकी है? Molar concentration, concentration in solid phase. ठीक है, ये मोलर कंसंट्रेशन आ गई। एम एन प्लस क्या है? जो हमारे आयंस की मोलर कंसंट्रेशन होगी आयंस की। ठीक है, अब ये तो सारी चीजें हमने बता दी। अब क्या आया? E cell is equal to E naught cell minus two point three zero three. यहाँ पे वैल्यूज पुट कर दो। यहाँ पे एन की वैल्यू क्या है अभी हमें पता नहीं है। F nine six five zero zero, R की eight point three one four, T की टू नाइन्टी एट, लॉग। अब यहाँ पे, यहाँ पे क्या वैल्यू आएगी? वन, क्योंकि ये सॉलिड फेस, सॉलिड फेस है, सॉलिड में है, इसकी वन मोलर कंसंट्रेशन लेंगे। तो नीचे क्या आ गया? एम एन प्लस, ये हमारा रिलेशन बना। अब इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं, ई सेल जो मल्टीप्लाई होती है चीजें, ये सारी चीजें मल्टीप्लाई हो जाएंगी। ये क्या आ गया? E naught cell minus point zero five nine one upon N log one upon M N plus, इस तरीके से। ठीक है, इसको एक तो ये रिलेशन आ गया, इस तरीके से भी लिख सकते हैं। एक ये आ गया, न्यूमेरिकल्स में ये भी यूज हो सकता है, ये भी यूज हो सकता है, ये भी यूज हो सकता है। और क्या लिख सकते हैं? E cell is equal to E naught cell plus, क्योंकि ऊपर चला जाएगा, zero point zero five nine one upon N log M N plus. तो ये क्या बन गई हमारी, जो हमारी nernst equation को हमने सॉल्व किया। यहां से अगर हमें ई नॉट सेल निकालना, ई नॉट सेल को कैसे निकालते हैं, ई स्टैंडर्ड, जो स्टैंडर्ड, जो, अ, हमारा स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैसे निकालते हैं, E naught cell E cathode minus E anode, जो हमारी स्टैंडर्ड वैल्यूज होती हैं। ठीक है, अगर ये वैल्यूज निकालेंगे तो हम क्या निकाल सकते हैं, ई सेल को फाइंड आउट कर सकते हैं। एन क्या हो गए हमारे जितने भी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एक्सचेंज हुए हैं। ठीक है, ये क्या है, कंसंट्रेशन कितनी है, ये हमारी जो इलेक्ट्रोलाइट की कंसंट्रेशन दी गई है। ठीक है, यहाँ पे हम वैल्यूज पुट करके हम आस-, आसानी से क्या कर सकते हैं, न्यूमेरिकल्स को निकाल सकते हैं। ठीक है, तो हम इलेक्ट्रोड पोटेंशियल भी फाइंड आउट कर सकते हैं। ई नॉट सेल की वैल्यूज हमें पता होती है, हम वहां से जैसे हमने पिछले ई एम एफ निकालना सीखा था स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यूज लेके ली थी ना, वहां से लेके हम ई नॉट सेल अगर हमें पता हो, अगर हमें पता हो तो ई सेल हम फाइंड आउट कर सकते हैं अलग अलग कंसंट्रेशंस पे। ठीक है, तो ये थी हमारी nernst equation. अब इसके बेसिस पे हम एक न्यूमेरिकल करके देखते हैं। ठीक है, अब एक न्यूमेरिकल देखते हैं, सिंपल से पहले न्यूमेरिकल देखते हैं, फिर उसके बाद हम एक, अ, थोड़ा सा मुश्किल सा न्यूमेरिकल भी लेंगे। जैसे हमारे पास एक न्यूमेरिकल है जिसमें, अ, आयरन इलेक्ट्रोड हमें दिया है, एफ ई, कैलकुलेट करनी है हमने इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वैल्यू। क्या करेंगे, कैलकुलेट, मैं शॉर्ट में लिख देता हूं, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल निकालना है। ठीक है, F E two, F, F इसकी वैल्यू दी हुई है, इसकी वैल्यू हमें, अ, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वैल्यू दी हुई है, इसकी minus point four four volt दी है, एस आर पी वैल्यू दी हुई है हमें। ठीक है, ये क्या कह रहा है कि अच्छा हुआ क्या, एफ ई टू प्लस ने क्या किया, दो इलेक्ट्रॉन्स गेन किए होंगे तभी क्या बना एफ ई सॉलिड एक्वस। और calculate electropotential of Fe electrode having point one molar concentration, इसकी कंसंट्रेशन भी दी हुई है, पॉइंट वन मोलर कंसंट्रेशन पे निकालना है। और जो गिवन हमें दी है, given F E two plus ion, given S R P of S R P हमें गिवन ये दी गई है, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यूज हमें दी गई है और इस कंसंट्रेशन में हमने इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वैल्यू निकालनी है। ठीक है, ठीक है जी, हो सकता है कैसे। अब देखो हमारा nernst equation क्या लगेगी, E cell E naught cell minus point zero five nine one upon N log. अब मैंने बताया था कि वन बाय हम जब लिखते हैं वन बाय ऐसे लिखते थे ना, F E solid upon F E two plus. अब यहां से मैं यहीं पे चेंज करूंगा, एफ ई सॉलिड मतलब वन, ये वन है, ठीक है, इसको वन करो। एफ ई टू प्लस की वैल्यू हमें दे दी है, वो कितनी दी है, पॉइंट वन, बहुत ऊपर चला गया, लॉग टेन हो गया। अब मेन जो मेरी मेन चीज है वो क्या है, ई नॉट सेल, इसकी वैल्यू हमें ऑलरेडी गिवन दे दी है। स्टैंडर्ड रिडक्शन सॉरी इलेक्ट्रोड जो हमारा स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है उसकी वैल्यू हमें दे दी है, वो कितनी दी है, minus point four four volt. अब यहाँ पे क्या आ गया, point zero five nine one, ठीक है। अब एन क्या है, एन ये वाला दो इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे दो आ गया, लॉग टेन, लॉग टेन वन। अब यहाँ पे क्या आ गया, minus point four four minus point zero five nine one point two, ठीक है। इसको आ, काट के वैल्यू हमारी आती है approximately point four six nine volt minus, मतलब हमारी ई सेल की वैल्यू कितनी आई, minus point four six nine volt, ठीक है। ये हमारा क्या था, nernst equation के बेस पे न्यूमेरिकल, ठीक है। nernst equation तभी समझ आएगा, अब आपको पता चल गया कि कौन कौन सी वैल्यू किस तरीके से आप वहां पे फिट करोगे, ठीक है। हमें ये वैल्यू दी थी, ई नॉट सेल की वैल्यू गिवन थी, कहा कि इस कंसंट्रेशन पे निकालो, किसको, ई सेल को निकालो, ठीक है। हमने यहाँ पे वो वैल्यू पुट कर दी, ठीक है। और एन, एन क्या था, जितने इलेक्ट्रॉन्स लूज और गेन होते हैं वो हम यहाँ पे लिख दिए, टू थे, यहाँ पे दो लिख दिया, ठीक है। और ये ई नॉट सेल, कई बार ई नॉट सेल निकालना पड़ता है, कई बार क्या करना पड़ता है, ई नॉट सेल आप निकालते हो, ठीक है। ई नॉट सेल आपको गिवन नहीं दिया जाता, ई नॉट सेल आप निकालते हो। ई नॉट सेल कैसे निकालते हैं, E cathode minus E anode, जो हमने पहले पिछले अपने लेक्चर में डिस्कस किया था। ई नॉट सेल कभी गिवन कई बार नहीं होता, ये समझने ध्यान से चीज। ई नॉट सेल फिर आपको नहीं दिया जाता तो फिर आप क्या करते हो, ई नॉट सेल निकालते हो E cathode minus E anode से, फिर यहाँ पे वैल्यू पुट करके हमारा ई सेल इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जो हमारा ये वाला निकल आएगा, ठीक है। तो हमारी ई सेल की वैल्यू कितनी आई, minus point four six nine volt. तो ये था हमारा nernst equation का एक न्यूमेरिकल, ठीक है। नेक्स्ट अब देखते हैं, अब इस तरीके के कुछ न्यूमेरिकल्स आएंगे, जैसे हमारे पास दो अलग अलग हमें इलेक्ट्रोड्स दिए गए होंगे, ठीक है। जैसे सपोज इस तरह की इक्वेशन आ जाए, पहले तो सिंपल थी ना, A A plus B B gives, हम कह सकते हैं आ, इसको X X plus Y Y, है ना, इस तरीके से कुछ आ जाए तो फिर कैसे लिखेंगे, इस तरह की इक्वेशन को कैसे लिखेंगे, E cell is equal to E naught cell, ध्यान से देखना, Minus zero point zero five nine one upon N. फिर अब यहाँ पे लॉग कैसे, अब कैसे, अब यहाँ पे product of concentration of the, product of the concentration, ये दोनों की कंसंट्रेशन का प्रोडक्ट होगा x और y का, इस तरीके से x और y रेज टू पावर जो इसके यहाँ पे दिए x और y, नीचे रिएक्टेंट देखेंगे A और B और साथ में जो स्मॉल a स्मॉल b, कितने दिए, टू है, दो है, तीन है, चार है, वो कैसे है। इस तरह के इक्वेशन को हम इस तरीके से फाइंड आउट करें, लिखेंगे, मतलब इस तरह के आएंगे जो हमारे पास दो इलेक्ट्रोड्स होंगे, A A B B plus X X, ये प्रोडक्ट बना रहा है, ठीक है। इसमें क्या करेंगे, ऊपर तो प्रोडक्ट ही लेंगे, प्रोडक्ट लेंगे, कंसंट्रेशन, ब्रैकेट का मतलब कंसंट्रेशन, ये कंसंट्रेशन में ये एक्स और ये वाई ऊपर, ये स्मॉल एक्स और स्मॉल वाई ऊपर चला जाएगा। मान लो अगर जैसे टू एन ए हो तो एन ए ऊपर क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा, इस तरीके से। नीचे क्या आ गया हमारा, ये वाला रिएक्टेंट, ये नीचे आ गया। ये समझाने का मतलब क्या था, क्योंकि न्यूमेरिकल इस तरीके का इसी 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 क्वेश्चन के बेस्ड पे न्यूमेरिकल, इसे आप नोट कर दो पहले, ठीक है। अब न्यूमेरिकल क्या कहता है कि गैल्वेनिक सेल है, ठीक है, containing two metallic zinc plate in point one zinc nitrate, zinc plate dipped in, zinc plate को पॉइंट वन मोलर कंसंट्रेशन जो है जिंक नाइट्रेट सोल्यूशन में डाला हुआ है, लेड को point two molar concentration lead nitrate में डाला हुआ है। कैलकुलेट करो ईएमएफ, पूरे सेल की ईएमएफ निकालो। आपको गिवन दी गई है ई नॉट, जो ई नॉट सेल की वैल्यू दी गई है, कई बार गिवन होती है, कई बार आपको गिवन नहीं होती, कई कई चीजें आपको याद करनी पड़ती है। चलो इसकी गिवन वैल्यू होगी, मैं बता दूंगा आपको। अब ये गिवन इक्वेशन ये दे दी है हमें, अब हमें यहां से पता चल रहा है कि कौन ऑक्सीडेशन कर रहा है, कौन रिडक्शन कर रहा है। अगर हमें ऑक्सीडेशन रिडक्शन का पता चल जाएगा तो हमें पता चल जाएगा कि कौन एनोड है, कौन कैथोड है। अब इसे हमने <clears throat> लेफ्ट साइड पे लिखा, मतलब हम मान के चलते हैं लेफ्ट साइड पे है तो ये क्या ऑक्सीडेशन कर रहा होगा, ये क्या कर रहा है ऑक्सीडेशन, ये क्या कर रहा है रिडक्शन, ठीक है। कहने का मतलब इस तरीके से इक्वेशन बनी, जिंक ने क्या किया, इलेक्ट्रॉन्स लूज किए तो क्या बना जिंक टू प्लस, जिंक ने इलेक्ट्रॉन्स लूज किए तो क्या बना जिंक टू प्लस। कॉपर ने, सॉरी कॉपर लेड, हाँ लेड ने टू प्लस ने क्या किया, एक्वस है, ये भी एक्वस है, इसने क्या किया, दो इलेक्ट्रॉन्स गेन किए, लेड सॉलिड बन गया। अब ये लूज कर रहा है, ये क्या कर रहा है, गेन कर रहा है, लूज वाला ऑक्सीडेशन करेगा, ठीक है। ऑक्सीडेशन मतलब ये क्या एक्ट करेगा, एनोड, पता चल गया ये वाला एनोड होगा। ये क्या कर रहा है, गेन कर रहा है, गेन वाला रिडक्शन, मतलब ये क्या है, कैथोड एक्ट करेगा। ये क्या है, लेड क्या एक्ट कर रहा है, कैथोड, और ये क्या एक्ट कर रहा है, ये क्या एक्ट कर रहा है, एनोड। ठीक है, तो इसका मतलब हम ई नॉट सेल निकाल सकते हैं, ई नॉट सेल निकाल सकते हैं। अब ई नॉट सेल निकालने का, क्योंकि हमें ई नॉट सेल चाहिए ना, क्योंकि हमें ई नॉट सेल अभी हमारे पास होना चाहिए इस इक्वेशन में, ठीक है, तो ई सेल फिर हमारा निकल आएगा। ई नॉट सेल कैसे निकालते हैं, E cathode minus E anode. हमें पता है कि ई कैथोड कौन एक्ट कर रहा है, लेड, लेड कर रहा है। अब लेड की जो वैल्यू है हमारी, वो वैल्यू क्या होती है, माइनस पॉइंट वन थ्री, ठीक है। और जिंक क्या कर रहा है, एनोड, और ये जिंक की हमारी जो वैल्यू आ रही है वो क्या आ रही है, पॉइंट सेवन सिक्स, ठीक है। अब अगर ई नॉट सेल की वैल्यू फिर क्या आई हमारी, पॉइंट सिक्स थ्री वोल्ट, इसका मतलब ई नॉट सेल हमारा आ गया, ठीक है, ई नॉट सेल आ गया। ये ई नॉट सेल तो हमने निकाल दिया। अब क्या निकालना है, दैट इज ई सेल। अब ये सारी इक्वेशन किस तरीके से यहां पे किस तरीके से लिखेंगे, ठीक है, यहां तक नोट कर लो कि हमने ई नॉट सेल निकाल दिया, ये वाली चीज निकाल ली, ई नॉट सेल हमने फाइंड आउट कर लिया, ठीक है। अब ई नॉट सेल हमारा चलो निकल गया। अब इक्वेशन को कैसे लिखेंगे, इस इक्वेशन को कैसे लिख सकते हैं, zinc, zinc two plus, zinc two plus plus lead, यही है ना इक्वेशन, यही इक्वेशन है, ठीक है। जिंक क्या कर रहा है, लूज करके जिंक टू प्लस बना रहा है, लेड टू प्लस क्या कर रहा है, गेन करके लेड सॉलिड बना रहा है। अब यही चीज यहां पे फिट कर देनी है, कैसे, E cell, E naught cell जो मैंने वैल्यू निकाल ली अभी, ई नॉट सेल की वैल्यू निकाली है ना, तो अब point zero five nine one upon N, अब एन कितना है, एन यहां पे कितना होगा, कितने इलेक्ट्रॉन्स एक्सचेंज हो रहे हैं, टू लॉग। अब वही चीज जो मैंने बताई है, कंसंट्रेशन किसका, दोनों का प्रोडक्ट, जिंक टू प्लस ऊपर और लेड सॉलिड नीचे, ये जिंक और नीचे क्या आ गया यहां पे लेड टू प्लस। अब देखने वाली चीज क्या है कि वन वन क्या कौन कौन हो जाएगा, ये भी सॉलिड है और ये भी सॉलिड है, ये दोनों क्या हो जाएंगे, इनकी वैल्यू क्या हो जाएगी, मैं यहाँ पे मिटा दूंगा। अब ये इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, वन वन हो जाएगी। चलो मैं इसको खत्म कर देता हूं यहाँ पे, क्योंकि ये सॉलिड फॉर्म में है तो इसकी वैल्यू क्या होगी, वन, दोनों खत्म हो गए। अब जिंक टू प्लस की वैल्यू क्या दी गई है, जिंक टू प्लस की, जिंक टू प्लस की कंसंट्रेशन, जिंक की कंसंट्रेशन कितनी दी गई है, पॉइंट वन। अब यहां पे भी मैं पॉइंट वन लिख देता हूं क्योंकि आयन की कंसंट्रेशन क्या दी है, पॉइंट वन। तो लेड टू प्लस की कंसंट्रेशन कितनी दी है, लेड की कंसंट्रेशन कितनी दी है सॉल्यूशन की, पॉइंट जीरो टू। ठीक है, अगर हम इसे काटेंगे, ठीक है, इसको काटेंगे तो क्या आएगा, दस ऊपर टू फाइव, लॉग फाइव आ जाएगा। इसको मिटा दूं यहीं पे, यहीं पे खत्म करूंगा, लॉग फाइव आ गया। यहाँ पे क्या वैल्यू आ गई हमारी, लॉग फाइव। ठीक है, अब यहाँ पे ई नॉट सेल की वैल्यू हमने क्या निकाली थी, ई नॉट सेल की वैल्यू निकाली थी पॉइंट सिक्स थ्री वोल्ट। ठीक है, इसकी value point zero, sorry, point zero five nine one, नीचे क्या आ गया टू, लॉग फाइव की वैल्यू। अब देखो भाई लॉग फाइव जो मैंने लॉग की कई बार ट्रिक्स भी बताई है, उसकी वीडियोस बनी हुई, चार वीडियोस बनी हुई है। एक है विदाउट टेबल, दो, दो विदाउट टेबल है, लॉग और एंटी लॉग, और एक विद टेबल कैसे देखना है लॉग और एंटी लॉग को। ठीक है, वो ट्रिक्स है, वो चार वीडियोस हैं, वो आप प्लेलिस्ट में जाके लॉग कैसे निकालते हैं, कैसे देखते हैं, वो लॉग की वैल्यूज कैसे सीख, सीख लेना, अच्छे तरीके से देख लेना उन वीडियोस को, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। वो आगे केमिकल काइनेटिक्स आएगा, उसमें भी लॉग यूज होगा, एंटी लॉग यूज होगा, वो बहुत ही ज़रूरी है आपके लिए लॉग को समझना। ठीक है, तो वो आपको मैं आई बटन पे लिंक दे दूंगा उनका, तो आप वहीं पे जाके उसे चार वीडियोस को अच्छे से देख लो, आपका बेस क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो लॉग फाइव की वैल्यू क्या आ गई, पॉइंट सिक्स नाइन नाइन। ठीक है, अप्रॉक्सीमेटली इतनी वैल्यू आ गई। अब इसको जब हम करेंगे मल्टीप्लाई या डिवाइड करेंगे, इसकी जो वैल्यू हमारी आई निकल के वो आई पॉइंट सिक्स जीरो नाइन वोल्ट। तो ये क्या आ गया हमारा ई सेल की वैल्यू निकल के आ गई। ठीक है, तो ये था हमारा, ये था हमारा nernst equation पे न्यूमेरिकल, जब हमें इलेक्ट्रोड्स दिए हों, अलग-अलग इलेक्ट्रोड्स दिए गए हों, यहाँ पे जैसे जिंक था और यहाँ पे लेड था। ठीक है, तो क्या किया हमने, सिंपल ई नॉट सेल को निकाला, क्योंकि ई नॉट सेल की वैल्यू हमें नहीं पता थी। स्टैंडर्ड, ये स्टैंडर्ड वैल्यू ये तो पता ही होती है कि कैसे किस तरीके से हम इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज से देखते हैं। ठीक है, तो आपको ये गिवन भी होती है, इलेक्ट्रोकेमिकल एसआरपी वैल्यूज गिवन होती हैं। तो ये ई सेल कैसे निकालते हैं, ई नॉट सेल कैसे निकालते हैं, E cathode minus E anode, वहां से ई नॉट सेल निकाल लिया था हमने, वो क्या निकाला था, पॉइंट सिक्स थ्री वोल्ट। काम कहानी यहाँ पे खत्म हो गई। एन क्या था हमारा, जो हमारा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एक्सचेंज हुए थे। ठीक है, और लॉग, लॉग हमने जैसे निकाला था वो क्या आ गया हमारा लॉग फाइव, यहाँ पे जो वैल्यूज पुट की थी। ठीक है, ठीक है, तो इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू सॉलिड वाली वैल्यू वो तो वन हो गई थी। जिंक टू प्लस की कंसंट्रेशन दी गई थी हमें, जिंक टू प्लस की पॉइंट वन दी थी और लेड टू प्लस की वैल्यू कंसंट्रेशन कितनी दी थी, पॉइंट जीरो टू, और उसका क्या आ गया था, वैल्यू फाइव आ गई थी। अब लॉग फाइव की वैल्यू हमने यहाँ पे भरी, एन की वैल्यू यहाँ पे भरी, ई नॉट सेल हमने निकाल लिया और यहाँ से क्या आ गया हमारा ई सेल निकल गया। ठीक है, तो <clears throat> ये था हमारा आज का nernst equation पे जो पूरा उसका हम थॉरली उसे हमने समझा भी और उसके उसके जो बेस पे हमारे न्यूमेरिकल्स थे उनको भी आज हमने अच्छे से डिस्कस किया, समझा। ठीक है, आप एक दो बार वीडियोस को देखोगे फिर आपको खुद आप इसे सॉल्व करो, चाहे मैंने सॉल्व भी किया है फिर भी आप एक बार वीडियो तो देखो साथ में, साथ में खुद भी सॉल्व करने की कोशिश करो। ठीक है, और ये लॉग मैंने अभी बताया कि लॉग को देख लें एक बार, जो लॉग की चार वीडियोस हैं उनको अच्छे से देख लो। ठीक है, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगी। तो फिलहाल आज के लिए बस इतना ही था, हम अगली वीडियो में दोबारा हाजिर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, पर जाने से पहले चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। Thank you, good bye.